Hello students, welcome to my class. Sociology में आप लोगों के साथ ये मेरा लेक्चर नंबर ट्वेंटी एट है, जिसमें आज हम चैप्टर ट्वेंटी फोर पढ़ने जा रहे हैं। टॉपिक है From Planned Industrilization to Liberalization, अर्थात नियोजित औद्योगिकरण से उदारीकरण की ओर। तो इस चैप्टर में हमें ये देखना है कि नियोजित औद्योगिकरण की बात हम क्यों कर रहे हैं, अनियोजित औद्योगिकरण क्या है, नियोजित औद्योगिकरण क्या है और किस तरह से इंडस्ट्रियलाइजेशन के फलस्वरूप विश्व की अर्थव्यवस्था में परिवर्तन आया और सरकारें अपने बहुत से नियम को की कठोरता को तोड़ती गई, कम करती गई और ये लिबरलाइजेशन या उदारीकरण जो है ये वैश्विक स्तर पर किस तरह प्रभावशाली हुआ। ठीक है, तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। बीसवीं शताब्दी में संसार के अधिकांश देशों की अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने में औद्योगिकरण की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण रही है। इस समय विभिन्न देशों ने नई तकनीकी पर आधारित मशीनों के द्वारा अपने उत्पादन में अधिक से अधिक वृद्धि करने का प्रयत्न किया, लेकिन इस शताब्दी के पूर्वार्ध तक औद्योगिकरण का रूप बहुत ही अनियोजित था। इस अवधि में कारखानों का अनियोजित रूप से विकास होने के कारण औद्योगिक नगरों में गंदगी की समस्या ने एक गंभीर रूप ले लिया। कल कारखानों की चिमनियों से निकलने वाले धुएँ के कारण वातावरण विषाक्त होने लगा। उद्योगों के गंदे पानी की निकासी की समुचित व्यवस्था न होने से नदियों में प्रदूषण बढ़ने लगा।
उद्योगों के कारण जैसे जैसे नगरों की जनसंख्या बढ़ी, झुग्गी झोपड़ियों के रूप में नगरों का एक बड़ा हिस्सा गंदगी और घनी बस्तियों के रूप में बदलने लगा। यह औद्योगिकरण का अनियोजित रूप था, जिससे पैदा होने वाले प्रदूषण पूरी दुनिया के लिए एक चिंता का विषय बन गया है। इन दशाओं के बीच सन 1960 या 1960 के दशक से विकसित और विकासशील देशों में इस तरह के प्रयत्न किए जाने लगे, जिससे नियोजित औद्योगिकरण को प्रोत्साहन दिया जा सके। नियोजित औद्योगिकरण का तात्पर्य औद्योगिक उत्पादन को इस तरह व्यवस्थित करना है, जिससे औद्योगिकरण से पैदा होने वाली समस्याओं का समाधान करने के साथ ही उत्पादन की मात्रा और गुणवत्ता में सुधार किया जा सके। नई प्रौद्योगिकी का उपयोग, प्रबंध की कुशलता, बैंकिंग प्रणाली के द्वारा पूंजी की ज़रूरतों को पूरा करना, वस्तुओं की मांग के अनुसार उनका उत्पादन करना, श्रमिकों की कार्य कुशलता को बढ़ाना तथा विभिन्न देशों के साथ आयात और निर्यात के संतुलन को बनाए रखना नियोजित औद्योगिकरण के प्रमुख आधार हैं। इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि नियोजित औद्योगिकरण वह दशा है जिसके अंतर्गत मशीनों के उपयोग से प्रदूषण को बचाना, नई प्रौद्योगिकी एवं प्रबंध की कुशलता के द्वारा उद्योगों का संचालन करना, बैंकिंग प्रणाली द्वारा पूंजी की आवश्यकता की पूर्ति करना तथा विभिन्न देशों के बीच आयात एवं निर्यात के संतुलन को बनाए रखना इसकी प्रमुख प्राथमिकता है। तो हम यहाँ पे अब देखते हैं कि नियोजित औद्योगिकरण के लिए कौन कौन सी दशाएँ आवश्यक हैं। पहली दशा है विकसित प्रौद्योगिकी पर आधारित मशीनों का इस तरह उपयोग करना है जिससे उनके संचालन से वातावरण को किसी तरह की हानि न हो। दूसरी, दूसरी दशा है, नियोजित औद्योगिकरण के लिए उद्योगों द्वारा इस तरह का उत्पादन करना ज़रूरी समझा जाता है, जिसके लिए देश और विदेशों में बाज़ार उपलब्ध हो। तीसरी दशा है, उद्योगों का संचालन ऐसे लोगों द्वारा किया जाए जिनमें विशेष तकनीकी ज्ञान होने के साथ ही प्रबंध की कुशलता भी हो। चौथी दशा है, सरकार द्वारा इस तरह की नीतियाँ लागू हो जिनकी सहायता से उद्योगों के विकास के लिए समुचित पूंजी उपलब्ध हो सके। बैंकिंग व्यवस्था इसी कोशिश का एक साधन है। औद्योगिकरण के लिए पांचवी दशा क्या है ये हम देखते हैं। विभिन्न देशों के बीच इस तरह के व्यापारिक समझौते हों जिससे विभिन्न प्रकार के उत्पादों का सरलता से आयात और निर्यात किया जा सके। मतलब हम अपने प्रोडक्ट को आराम से किसी दूसरे देश में हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट कर सकें। नियोजित औद्योगिकरण के लिए भारत में उपर्युक्त सभी प्रयत्न करने का परिणाम यह हुआ कि भारत संसार के प्रमुख औद्योगिक देशों में से एक बन गया। यहाँ जैसे जैसे औद्योगिक उत्पादन बढ़ा, उत्पादन की गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए यह ज़रूरी समझा जाने लगा कि भारतीय उद्योग विकसित देशों से प्रतिस्पर्धा करने के योग्य बन सके। इसके फलस्वरूप 1980 के दशक से एक ऐसी अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन देना आरंभ किया गया जिससे हम उदार अर्थव्यवस्था, जिसे हम उदार अर्थव्यवस्था या लिबरल इकोनॉमी कहते हैं। इस उदार अर्थव्यवस्था से संबंधित आर्थिक प्रक्रिया का नाम ही उदारीकरण है। उदारीकरण को वर्तमान युग में आर्थिक विकास की एक प्रमुख प्रक्रिया के रूप में देखा जाता है। जब किसी देश की सरकार द्वारा ऐसी आर्थिक नीतियाँ तैयार की जाती हैं जिनके द्वारा अर्थव्यवस्था के प्रति अधिक व्यापक और उदार दृष्टिकोण अपनाया जाता है, तब इस दशा को हम उदारीकरण कहते हैं। वास्तव में उदारीकरण एक ऐसा माध्यम है जिसके बिना औद्योगिकरण की प्रक्रिया प्रभावपूर्ण नहीं बन सकती है।
इसी कारण औद्योगिकरण और उदारीकरण को संयुक्त प्रक्रिया के रूप में देखा जाता है। इस प्रक्रिया का उद्देश्य राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खुली हुई बाजार व्यवस्था पर सरकार का नियंत्रण कम होता है तो लोगों को अपनी योग्यता और कुशलता का उपयोग करने के बेहतर अवसर मिलने लगते हैं। इससे उत्पादन की लागत कम होने और गुणवत्ता में सुधार होने से देश आर्थिक विकास की ओर तेज़ी से बढ़ने लगता है। तो अब हम ये देखेंगे कि भारत जब स्वतंत्र हुआ तो इसके सामने अपने विकास के लिए किस तरह के आर्थिक व्यवस्थाओं के मॉडल थे। एक मॉडल तो ये था जो रूस का था और चीन का था। जैसे देशों में समाजवादी अर्थव्यवस्था के द्वारा आर्थिक विकास के प्रयत्न किए जा रहे थे, जिसमें संपूर्ण उत्पादन पर राज्य का नियंत्रण होता था। आर्थिक नीतियाँ राज्य की आवश्यकता के अनुसार बनाई जाती थी। तो दूसरी ओर अमेरिका और यूरोप की पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का था, जहाँ विभिन्न उद्योगों और व्यापारों पर निजी स्वामित्व को मान्यता मिलने से आर्थिक क्षेत्र में ये देश आगे बढ़ रहे थे। तो इन दोनों तरह की अर्थव्यवस्थाओं के लाभ और हानि को देखते हुए भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था या मिक्स्ड इकोनॉमी की नीति अपनाई गई। इस नीति के अनुसार यह तय किया गया कि खनिज भंडारों, बिजली, रेल सेवा और दूसरे आधारभूत उद्योगों पर सरकार का नियंत्रण और स्वामित्व रहे, जबकि सामान्य उद्योगों को निजी क्षेत्र के लिए छोड़ दिया जाए। सार्वजनिक और निजी क्षेत्र का विभाजन इस इस सोच पर आधारित था कि आधारभूत उद्योगों पर सरकार का नियंत्रण होने से उनकी गुणवत्ता अच्छी होगी तथा इससे ज़रूरी वस्तुओं की कीमतों पर नियंत्रण रखा जा सकेगा। इसी कारण अनेक पंचवर्षीय योजनाओं में सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योगों पर सरकार द्वारा भारी धनराशि व्यय की गई। अब हम ये देखते हैं कि भारत में उदारीकरण कब से शुरू हुआ और इसके क्या-क्या परिणाम हुए? सन 1980 के दशक से आर, दशक के आरंभ से ही भारत में यह महसूस किया जाने लगा कि सार्वजनिक क्षेत्र के अधिकांश उद्योग धीरे धीरे बीमार होते जा रहे हैं। उनमें न तो आशा के अनुरूप उत्पादन हुआ और न ही उत्पादन की लागत में कोई कमी आई। यह उद्योग धीरे धीरे घाटा की ओर बढ़ने लगा। उन उद्योगों की दशा में सुधार के लिए अतिरिक्त व्यय भी किए गए, जिसके कारण कि सरकार पर इतना वित्तीय बोझ बढ़ने लगा कि सरकार धीरे धीरे विदेशी ऋणों के बोझ से दबने लगी। मिश्रित अर्थव्यवस्था को बनाए रखने के लिए विदेशी ऋणों के बोझ से बनाए रखने के लिए विदेशी वस्तुओं के आयात पर रोक लगाना ज़रूरी था, क्योंकि इन आयात पर बहुत ज़्यादा सीमा शुल्क लगने लगा था। विदेशों में बनी हुई वस्तुओं के से हमारी कोई प्रति, प्रतिस्पर्धा न हो सकने के कारण भारत की वस्तुओं की गुणवत्ता में भी कोई सुधार नहीं हो सका था। सार्वजनिक उद्योगों को संरक्षण देने के लिए जब निजी क्षेत्र के उद्योगों पर लेवी लगाने और उन्हें लाइसेंस तथा परमिट देकर उन पर नियंत्रण करने की कोशिश की गई तो भ्रष्टाचार में तेज़ी से वृद्धि होने लगी। इन्हीं सब दशाओं के बीच 1984 में सबसे पहले सरकार ने यह तय किया कि भारत की अर्थव्यवस्था को अधिक उदार बनाया जाए तथा भारतीय बाजारों में विदेशी वस्तुओं को लाने से ही यहाँ की अर्थव्यवस्था में सुधार लाया जा सकता है। तो उदारीकरण का पहला चरण सन 1991 से आरंभ हुआ, जबकि दूसरा चरण 2001 से आरंभ हुआ, जिसके अनुसार आज उदारीकरण को अधिक व्यवहारिक रूप दिया जा रहा है। तो आज के क्लास के लिए इतना ही है। अगले क्लास में हम लिबरलाइजेशन इन इंडिया के बारे में अच्छी तरह से पढ़ेंगे, जिसमें कि उदारीकरण के द्वारा किस प्रकार भारत का आर्थिक विकास हुआ और उदारीकरण के फलस्वरूप भारतीय अर्थव्यवस्था में क्या-क्या नई चुनौतियाँ हमारे सामने खड़ी हुई, इन सब चीज़ों की चर्चा हम अगले क्लास में करेंगे। धन्यवाद।